Hello students, I am Navanil Gaur from Tagore School Parbatsar. We are here for study a chapter from English Reader book of first class. As you can see on the screen, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, this is a e book of Mitshore. ये मिटशोर की ई बुक है जिसको हम इलेक्ट्रॉनिकली मीन्स बिना फिजिकल बुक के भी इसको हम रीड कर सकते हैं। उसके लिए हमें लिंक पर टच करना होता है और इस तरह से ये आपकी बुक खुल जाएगी। इससे पहले मैंने फर्स्ट क्लास के इंग्लिश के लिए एक वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूँ। अगर किसी ने वो फर्स्ट क्लास का फर्स्ट लेसन का वीडियो नहीं देखा है तो उसको पहले वो वीडियो देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको फर्स्ट क्लास के क्वेश्चन आंसर करवाने वाला हूँ। और क्वेश्चन आंसर करने से पहले आपको जो लेसन है उसको अंडरस्टैंड करना, उसको समझना बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए जिन स्टूडेंट्स ने फर्स्ट वीडियो नहीं देखा है, पहले ग्रुप में जाएं, जो व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है उसमें अभी तक के सारे वीडियोस आपको मिलेंगे। वहाँ से फर्स्ट क्लास का इंग्लिश का जो वीडियो है वो आप ज़रूर बच्चों को दिखाएं ताकि उनको फर्स्ट लेसन समझ में आ सके। और फिर आज जो मैं क्वेश्चन आंसर करवाने वाला हूँ वो बच्चों को नोटबुक में भी करवाएंगे तो अच्छा रहेगा। और नोटबुक में करवाने के बाद में आ, बच्चों को आप अपनी कस्टडी में, अपनी देखरेख में ये काम करवाएं, क्योंकि ये फर्स्ट क्लास है, ये बड़ी सेंसिटिव क्लास है, मैं ये भी कहना चाहूँगा, क्योंकि यूकेजी तक जो बच्चों का पढ़ने का जो क्राइटेरिया होता है, यूकेजी तक स्टूडेंट्स के क्वेश्चन आंसर नहीं आते हैं। फर्स्ट क्लास एक ऐसी क्लास आती है जहां पर स्टूडेंट्स को क्वेश्चन आंसर करने होते हैं, जहां लेसन्स आते हैं। यूकेजी तक स्टूडेंट्स रीडिंग करना सीखता है, केवल रीड करना सीखता है। वो क्वेश्चन आंसर का जो पैटर्न है, लेसन कंप्लीट करने के बाद क्वेश्चन आंसर कैसे करना, ये स्पेशली बच्चों को सिखाना होता है। तो ये हम पर ये रेस्पॉन्सिबिलिटी रहती है हमेशा, और ये एक बड़ा टिपिकल टास्क भी है, मैं इसको मानता हूँ। थोड़ा कठिन काम है कि बच्चों को एक पैटर्न सिखाया जाए कि कैसे आ, किसी भी लेसन का नेम लिखा जाता है, कैसे उसका नंबर मेंशन किया जाता है, फिर कैसे क्वेश्चन को राइट करना होता है, कैसे क्वेश्चन का नंबर मेंशन करना होता है नोटबुक में, और कैसे फिर उसके बाद उसके लास्ट में क्वेश्चन मार्क मेंशन करना होता है, कैसे आंसर लिखना होता है। तो ये सारा जो पैटर्न है ये पहली बार कुछ फर्स्ट क्लास के स्टूडेंट को सिखाने की ज़रूरत होती है। तो ये भी अपने आप में एक टास्क है।
तो मैं पेरेंट्स को ज़रूर कहूँगा इस वीडियो के माध्यम से कि वो इन चीज़ों को अपने पास बैठ कर के बच्चों को करवाएँ। एक फोर लाइन की नोटबुक, पुरानी नोटबुक्स में भी आप यूज कर सकते हैं, जो पिछले साल की नोटबुक्स जिनमें कुछ स्पेस अभी रिमेन होगा, बाकी होगा, उसको आप यूज कर सकते हैं। एक लेसन एक पेज आप ब्लैंक लीव कर दें, खाली छोड़ दें पिछले काम के बाद में, और नेक्स्ट पेज से आप एक नया, नया इस सेशन का काम शुरू कर सकते हैं। जब हम लोग स्कूल खुलेंगे तब हम नई बुक्स और नोटबुक्स तो लेंगे ही, लेकिन अभी जब हमारे लॉकडाउन में हमारे पास में ये इस ये हम अपने पास में ये ऑप्शन नहीं है कि हम नई नोटबुक यूज कर सकें, तो हम पुरानी नोटबुक यूज करें। लेकिन मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि आप स्केल लेकर के, एक रूलर लेकर के और उस नए पेज पर एक लाइन खींच करके लेसन का नेम कैसे लिखा जाता है, फिर एक लाइन राइट साइड में कॉर्नर में कैसे उसका नंबर लेसन वन ऐसा लिखा जाएगा, ये आप उसको प्रैक्टिस करवाएँ। और उसके बाद जो मैं क्वेश्चन आंसर करवाने जा रहा हूँ वो आप उनको नोटबुक में लिखने का की प्रैक्टिस करवाएँ। अब हम फर्स्ट लेसन में चलेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये फर्स्ट पेज है, it is the cover page of this book. ये इस बुक का कवर पेज है, फर्स्ट पेज है। And we can go further by rotating the pages. Pages को रोटेट करते हुए हम आगे जा सकते हैं। This is the first lesson, cats, बिल्लियाँ। I I taught this lesson, मैंने ये लेसन पढ़ा चुक दिया है। In the previous video, previous video में मैंने ये लेसन पढ़ा दिया है। So you should, you have to see the first video first. पहले आपको फर्स्ट वीडियो देखना चाहिए, then you can do the question answer in a better manner. उसके बाद में आप अच्छी तरह क्वेश्चन आंसर कर पाएंगे। And we are practicing the word gallery first. सबसे पहले हम वर्ड गैलरी की प्रैक्टिस करेंगे और आपको भी क्वेश्चन लेसन का नेम लिखने के बाद एक लाइन पर और उसका नंबर लिखने के बाद वर्ड गैलरी भी लिखवानी चाहिए बच्चों से। तो यहाँ सबसे पहले वर्ड गैलरी शब्द लिखना है, जिसको हम हिंदी में शब्दावली कह सकते हैं। There are some difficult words from this lesson here. यहाँ पर कुछ डिफिकल्ट वर्ड्स दिए गए हैं जो इस लेसन में हैं। And in the English medium, English medium में वर्ड्स को इंग्लिश में ही एक्सप्लेन किया जाता है। So it is explained here in English language. I will try to to explain you in Hindi also. मैं आपको हिंदी में भी इसको समझाने का uh, प्रयत्न करूंगा। The first the first word is window ledge. Window हम सब जानते हैं विंडो मीन्स खिड़की होती है, लेज मीन्स होता है आगे का हिस्सा। जो विंडो में आगे का हिस्सा होता है उसको विंडो लेज कहते हैं, और इसको इंग्लिश में इस तरह से एक्सप्लेन किया गया है। ए नैरो, ए मीन्स एक, नैरो मीन्स सकरा, छोटा, पतला। शेल्फ, शेल्फ का मतलब होता है एक कोई पट्टी, कोई जगह, उसको शेल्फ बोलते हैं हम। तो एक नैरो, नैरो यानी संकरा, शेल्फ यानी एक स्थान, आ, कुछ रखने की जगह, एक सकरी कुछ रखने की जगह। इन फ्रंट, फ्रंट यानी सामने, ऑफ द विंडो, विंडो के, विंडो के सामने एक सकरी सी, थोड़ी पतली सी कुछ रखने की जो जगह होती है, शेल्फ होती है, उसको बोला जाता है, आ, उसको बोला जाता है विंडो लेज, उसको विंडो लेज बोला जाता है। स्टूडेंट्स को आप ये ज़रूर बताएँ कि नेक्स्ट टाइम जब भी इस वर्ड का यूज करें तो विंडो के आगे की जगह को विंडो लेज करके बोलें, और इसको हम प्रोनाउंसिएशन में यूज करें, जनरल डेली रूटीन की जो टॉकिंग होती है उसमें हम यूज करें window ledge. The second word is edge. Edge, E D G E, edge means होता है किनारा। किसी भी चीज का जो किनारा होता है उसको एज बोला जाता है, धार को भी एज बोला जाता है। आउटसाइड एरिया, बाहर का एरिया ऑफ एन ऑब्जेक्ट, किसी भी ऑब्जेक्ट यानी किसी चीज का बाहर का जो एरिया होता है, उसका जो किनारा होता है उसको एज कहा जाता है। तो हम भी एज वर्ड का यूज करें, एज मीन्स किनारा। ड्रॉअर, ड्रॉअर हम जानते हैं जब हम खींच करके किसी ऐसे बॉक्स को बाहर निकालते हैं तो उसको ड्रॉअर कहते हैं। ड्रॉअर के ऊपर कुछ कवर नहीं होता है, विदाउट लिड होता है। लिड मीन्स ढक्कन, बिना ढक्कन का होता है ड्रॉवर, जिसको खींच करके निकाला जाता है कहीं से, जिसमें कुछ सामान रख सकते हैं अपन, उसको ड्रॉअर कहते हैं। ए बॉक्स शेप्ड, एक बॉक्स के शेप का यानी बॉक्स की आकृति का स्टोरेज कंपार्टमेंट। स्टोरेज मीन्स कुछ रखने का, स्टोर करने का, कंपार्टमेंट मीन्स हिस्सा। एक बॉक्स की शेप का, बॉक्स की आकृति का कुछ रखने के लिए हिस्सा, ऐसा हिस्सा जिसमें कुछ हम रख सकते हैं जो बॉक्स की आकृति का होता है, without a lid. Lid means ढक्कन होता है, विदाउट यानी बिना, बिना ढक्कन का कुछ रखने की, कुछ रखने का हिस्सा आ, बिना ढक्कन का, बॉक्स की शेप का, उसको ड्रॉअर कहते हैं। एम्प्टी मीन्स खाली होता है। कंटेनिंग नथिंग, कंटेनिंग रखना, कंटेनिंग मीन्स रखना, नथिंग यानी कुछ नहीं, कुछ नहीं रखना, जिस चीज में कुछ नहीं होता है उसको कहते हैं एम्प्टी, खाली है वो चीज। तो खाली को इंग्लिश में हम इस तरह से डिस्क्राइब कर सकते हैं, कंटेनिंग नथिंग, कुछ नहीं रखना, तो उसको हम खाली कह सकते हैं, एम्प्टी।
तो आप लोग पहले लेसन का नेम मेंशन करें, एक लाइन खींच करके उस पर लेसन का नेम कैसे लिखवा सकते हैं। Use the first letter capital and other letters small. First letter capital लिखें, एक ही शब्द का इसमें नेम है लेसन का, कैट्स, ओनली कैट्स नेम है लेसन का, तो सी कैपिटल लिखें, बाकी के स्मॉल लिखें, एक लाइन के ऊपर टिका कर लिखें, लेसन वन लगाएँ और उसके बाद में वर्ड गैलरी ये लिख करके वन लाइन में और नीचे की तीन लाइनों में ये विंडोलेज लिख करके डबल ये कॉलोन का जो साइन है दो बिंदियों वाला ये लगा करके उन उसका उसका जो एक्सप्लेनिंग किया गया है उसको लिखें और इसको स्टूडेंट्स को वर्ड टू वर्ड समझाएं। जैसे मैंने आपको एक एक वर्ड का मीनिंग हिंदी में समझाया है और पूरे फिर पूरे पूरे सेंटेंस को भी हिंदी में समझाया है, इसी तरह आप भी स्टूडेंट्स को इसको हिंदी में भी वर्ड टू वर्ड और फिर कंप्लीट सेंटेंस को भी समझाएं। और ये रिटर्न वर्क कराना इतना आसान नहीं है बच्चों से जितना मैं बोल रहा हूँ। मैंने क्योंकि बता दिया है आपको, ये फर्स्ट क्लास है, ये फर्स्ट क्लास पहली बार क्वेश्चन आंसर कर रही है। एलकेजी में बच्चे लेटर्स सीखते हैं, अक्षर सीखते हैं, यूकेजी में बच्चे वर्ड्स सीखते हैं, लेकिन ये जो क्वेश्चन, ये जो लेसन का जो कॉन्सेप्ट है, क्वेश्चन आंसर का जो कॉन्सेप्ट है, ये पहली बार बच्चों के सामने आता है फर्स्ट क्लास में। तो फर्स्ट क्लास के टीचर्स पर एक स्पेशल रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है। कई दिन तो केवल इसी पैटर्न को सिखाने में निकल जाते हैं कि कैसे लेसन का नेम लिखना होता है, कैसे उसका नंबर मेंशन करना होता है, कैसे क्वेश्चन को राइट आउट किया जाता है, कैसे उसका आंसर लिखा जाता है। ये जो पैटर्न है ये सेट करने में कई बार तो इस टीचर्स को खुद ही करके उसकी कॉपी में बताना होता है ये सब। तो मैं आपको मैं ये अभी तो आपसे ही रिक्वेस्ट कर पाएंगे हम, जो पेरेंट्स हैं वो इसका प्रैक्टिस करवाएं, वो खुद लिख करके बताएं। लेसन के एकदम न्यू पेज से न्यू लेसन स्टार्ट होता है ये भी उसको बताएं। कोई भी नया लेसन का होमवर्क जो रिटर्न वर्क है वो नए पेज से स्टार्ट होगा। सबसे पहले उस लेसन का नेम लिखें, उसके बाद उसका उधर कॉर्नर में, राइट कॉर्नर में नंबर लिखें लेसन वन, और उसके बाद में सबसे पहले जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं वर्ड गैलरी में वो लिखें, उनका जो एक्सप्लेनिंग है, उनका जो डिस्क्रिप डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, वर्णन दिया हुआ है वो लिखें। और ये कंप्लीट होने के बाद में वन लाइन ब्लैंक करें, छोड़ दें उसको। उसके बाद में लिखें understanding the poem, this is the this is a caption, ये एक शीर्षक है एक्सरसाइज के लिए। अंडरस्टैंडिंग द पोइम, अंडरस्टैंडिंग यानी समझें, द पोइम यानी कविता को। ये जो कैट्स के ऊपर एक कविता हमने पढ़ी है इस लेसन में, उसको समझने के लिए कुछ कॉम्प्रीहेंशन, कॉम्प्रीहेंशन यानी समझ, ये समझने के लिए जो कोई भी एक्सरसाइज जो होती है, कोई भी क्वेश्चन आंसर जो होते हैं किसी भी लेसन के, वो उस लेसन की अंडरस्टैंडिंग के लिए होते हैं, उसकी समझ के लिए होते हैं, उसकी कॉम्प्रिहेंशन के लिए होते हैं। तो यहाँ पर हम कॉम्प्रिहेंशन भी लिखें अगर सेकंड लाइन में, और इसमें ध्यान रखें फर्स्ट लेटर कैपिटल, बाकी के स्मॉल यूज करें। हालांकि हम लोग कर्सिव का भी प्रैक्टिस कराएंगे, फर्स्ट से बच्चों को कर्सिव में ही लिखवाने की कोशिश करते हैं हम, लेकिन अभी आप कैपिटल और स्मॉल लेटर्स को यूज कर लें। कर्सिव की जो कॉन्सेप्ट है हम लोग स्कूल में शुरू कर देंगे। द क्वेश्चन नंबर जो मार्जिन होता है, जिसको हम हाशिया बोलते हैं हिंदी में, रेड कलर की जो लाइन होती है वर्टिकल हर एक नोटबुक में, उसके अंदर इनर पार्ट में ए लिखें और आउटर पार्ट में क्वेश्चन लिखें। Fill in the blanks, fill यानी भरें, इन द ब्लैंक्स यानी खाली स्थान में, विद मतलब साथ में, अप्रोप्रिएट यानी उचित, वर्ड्स मीन्स शब्दों के, उचित शब्दों के साथ भरें खाली स्थान को फ्रॉम द बॉक्स, बॉक्स में से। इस बॉक्स में यहाँ पर चार वर्ड दिए हुए हैं। There are four words are given in the box. Box में चार वर्ड दिए हुए हैं। The first word is chair, chair means कुर्सी, लैप मीन्स गोदी, एंड कार्डबोर्ड मीन्स, अ, गत्ते का, गत्ते का बोर्ड, गत्ता ही कह सकते हैं अपन, कार्डबोर्ड मीन्स गत्ता, एनीवेयर मीन्स कहीं भी। ये फोर वर्ड्स यहाँ दिए हुए हैं और इसमें से कौन सा वर्ड किस में सूटेबल होगा, किस क्वेश्चन में सूटेबल होगा, ये आपको स्टूडेंट्स को बताना भी है और करवाना भी है। द फर्स्ट लेस, फर्स्ट सेंटेंस इज, पहला सेंटेंस है कैट्स स्लीप। कैट्स मीन्स बिल्लियां, स्लीप मतलब सोती है। अब बिल्लियां कहाँ सोती है? चारों में से क्या सूटेबल हो सकता है? चेयर में सोती है, लैप यानी गोदी में सोती है, कार्डबोर्ड में सोती है, या एनीवेयर कहीं भी सो जाती है। तो हमने इस लेसन में पढ़ा था, ये जो लेसन था अपना कैट्स वाला, तो इसमें हमने पढ़ा था कैट्स, फर्स्ट, फर्स्ट लाइन देखिए आप, सेकंड लाइन देखिए, कैट्स स्लीप एनीवेयर, कैट्स हर कहीं सो जाती है। तो anywhere is the suitable word for the first sentence. Cats sleep we can fill anywhere in the first line. हम फर्स्ट लाइन में एनीवेयर शब्द को फिल कर सकते हैं। तो आपको फिल करना है कैट्स स्लीप एनीवेयर, और इसके नीचे अंडरलाइन करें, जो वर्ड आप फिल कर रहे हैं उसके नीचे अंडरलाइन करें और फुल स्टॉप लगाएं लास्ट में। And you can mention the sentence number also, आप वन टू थ्री फोर भी नंबर भी लगा सकते हैं इन द मार्जिन, मार्जिन के अंदर। द सेकंड इज, सेकंड है एनी टेबल, किसी भी टेबल पर, एनी या किसी भी। अब देखिए आप बुक में, लेसन में देखिए, ये जो लाइन आई हुई है लेसन में, उस पोइम में, उसमें यहाँ पर कौन सा वर्ड आने वाला है? एनी टेबल के next, what is the next word after any table? You can see After the any table here it is any chair. एक किसी भी चेयर, एनी टेबल के बाद जो नेक्स्ट लाइन है वो है एनी चेयर। तो हम यहाँ पर लिखेंगे एनी टेबल के बाद एनी तो लिखा हुआ ही है, चेयर फिल कर देंगे because it is mentioned in the poem as it is, क्योंकि इसी तरह से इसको पोइम में मेंशन किया गया है, एनी टेबल कोमा एनी के बाद chair. The next third, third sentence is anybody's will do. Look in the, look in the poem, what is the next here. यहाँ पर क्या आएगा एनीबडीज के बाद और will do के बिफोर। तो anybody's, anybody's, is there anybody's, ये this is the, here it is, यहाँ पर है ये एनीबडीज। Will do के पहले क्या आ रहा है, एनीबडीज के बाद में और will do के पहले आ रहा है लैप, तो अपने को लैप फिल करना होगा वहाँ पर। एनीबडीज लैप, किसी की भी गोदी में will do ये सो जाती है, तो लैप मीन्स गोदी होती है। एनीबडीज लैप, आपको इसमें लैप फिल करना है। और फोर्थ क्या है, नंबर मेंशन करते जाएँ आप, इसमें मेंशन नहीं किए गए हैं लेकिन आप इसको नोटबुक में मेंशन करते जाएँ। Fitted in a box, fitted. Now only one word is remaining, केवल एक ही वर्ड बचा है। What is the word, क्या बचा है, कार्डबोर्ड बचा है एक, वही फिल करना है। Fitted in a cardboard box, जो कि कार्डबोर्ड के एक बॉक्स में भी फिट हो जाती है कैट्स, तो यहाँ पर कार्डबोर्ड लिखना है। और ये क्यों हम फिल कर रहे हैं, इसमें लॉजिक क्या है, क्यों इसका मतलब क्या है, ये भी हम स्टूडेंट्स को एक्सप्लेन करें। और इतना अगर आप करवा लेते हैं बच्चे से, वो भी ठीक अच्छी तरह से, तो this is a, this, this is a advantage of you. ये आपका एक तरह से एडवांटेज मानिए, आपने कुछ करवा लिया है बच्चे से, अ, ये कैपेबिलिटी मानिए आपकी कि अगर आप इतना और तरीके से सिस्टमेटिक करवा लेते हैं। और मैं आपको, अ, जो स्टूडेंट्स के फर्स्ट क्लास के स्टूडेंट के जो पेरेंट्स हैं उनसे ये, अ, मैं उनको ये कहना भी चाहूँगा कि अगर आप इतना वर्क उससे करवा लेते हैं बहुत अच्छी हैंडराइटिंग में, तो आप उसकी फ़ोटोग्राफ लेकर के ज़रूर मुझे भिजवाएँ, तो मैं ग्रुप में डालूँगा और बाकी उससे बाकी भी इंस्पायर होंगे, बाकी पेरेंट्स भी, कि हम भी इस तरह से करवा सकते हैं। मैं भी कोशिश करूँगा कि मैं भी इस तरह का कोई फ़ोटोग्राफ आता है तो आप लोगों तक पहुँचाऊँ। और ये मैंने आपको एक्सप्लेन किया। फर्स्ट वीडियो ज़रूर देखें, ये सेकंड वीडियो है, इस फर्स्ट क्लास के फर्स्ट लेसन का ये पार्ट फर्स्ट डाला जा चुका है। It is the part second. In the part first I explained all the poem in that video. First part में पूरी पोइम मैंने उस वीडियो में एक्सप्लेन की थी। Uh, in the first, in the part 2, ये जो पार्ट 2 चल रहा है, आई हैव एक्सप्लेन्ड, मैंने एक्सप्लेन कर दिया है word gallery and comprehension, the question number A.
ये क्वेश्चन नंबर ए और इसके फिल इन द ब्लैंक्स वाला ये जो क्वेश्चन है ये अपन ने कर लिया है। आपको ये काम नोटबुक में करवाना है बच्चों से, फिर एक बार मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले आप एक स्केल रूलर लें, उससे एक लाइन बनाएं किसी भी नए पेज पर ऊपर की तरफ, सबसे ऊपर रेड लाइन के ऊपर, रेड लाइन के भी above, above the red line, और उसके बाद लिखें लेसन का name, cats, capital C and other in small, and then the lesson one, and then you have to do the word gallery, you have to write the word gallery, and then, uh, make right, uh, by the student these four lines of word gallery, and then understanding the poem, then, uh, comprehension, then write the question, fill in the blanks with appropriate words from the box, and then you, you can leave the box from here. आप इस बॉक्स को जरूर छोड़ सकते हैं, because we will, uh, fill these words in blanks, क्योंकि हम इनको ब्लैंक्स में भरने ही वाले हैं, तो ये बॉक्स आप जरूर लीव कर सकते हैं। And then you have to fill all the four, uh, statements और, uh, sentences, and you ha-, you have to write a underline, uh, above, uh, below the word, below the word, word के नीचे आपको अंडरलाइन करनी है जो भी आप फिल करते हैं। तो इतना वर्क अगर आप फर्स्ट, फर्स्ट क्लास के स्टूडेंट से करवा लेते हैं तो ये बहुत अच्छा होगा। नेक्स्ट वीडियो में we will do the next question answer of this, uh, lesson. We are going very in a slow speed. ये बहुत स्लो स्पीड से चल रहे हैं, ये कोई बहुत ज़्यादा काम नहीं है, पर ये, ये जो फर्स्ट क्लास है ये स्पेशल क्लास है, ये पहली बार इस तरह से क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं। So we have to maintain a slow speed so that students can do the work in a right manner. Okay, we will do the next question answer in next video. See you, bye all the students.